उपचुनाव में बीजेपी की जीत हुई है, सपा आरोप लगा रही है। बात करने के लिए यूपी सरकार मंत्री दयाशंकर सिंह जी मौजूद हैं। दयाशंकर जी, बीजेपी को उपचुनाव में जीत मिली है, सपा कह रही है धांधली हुई है, कैसे आप पूरे उपचुनाव को देख रहे हैं और आरोपों को?
देखिए, सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ये कहते थे कि ये 2027 का सेमीफाइनल है और जनता ने उनको नकार दिया, तो अपनी हार को, खींच को मिटाने के लिए इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। यदि इस तरह का कोई विषय था तो उस समय हर पोलिंग पर सेक्टर मजिस्ट्रेट होता है, कोई भी शिकायत चुनाव आयोग से वो तुरंत कर सकते थे, उस पर त्वरित कार्रवाई हो सकती थी। ये तो जब उनको लगा कि ये हारना है, कभी कहते हैं कि ईवीएम ने में गड़बड़ी हो गई और लगातार भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, वो खुद मुख्यमंत्री थे तो 2014 में भारतीय जनता पार्टी तिहत्तर सीटें प्राप्त की लोकसभा में, उनके पैरों तले जमीन खिसक गया, उनको पता नहीं चला।
हम्म।
सत्रह में खुद मुख्यमंत्री थे और प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी जीती, तो ये क्या मैंने गड़बड़ी करके कराई गई जो स्वयं मुख्यमंत्री थे। उन्नीस में अपने घोर विरोधी बहुजन समाज पार्टी को साथ लाए, जो असंभव बात कही जाती है कि वो पूर्व और पश्चिम एक नहीं हो सकता है, लेकिन तब भी मोदी जी की लहर को नहीं रोक पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
2022 में खुद बोलते थे कि 400 सीट हम पाएंगे और तीन सीट में पूरे विपक्ष रहेगा।
हम्म।
प्रदेश की जनता ने उनको बता दिया कि हम किसके साथ हैं।
हम्म।
2024 में उन लोगों ने एक झूठ जो है भ्रम फैलाया लोगों के बीच में कि संविधान बदल देंगे, मोदी जी 400 सीट पाएंगे तो आरक्षण खत्म कर देंगे, उसमें उनको सफलता कुछ प्राप्त हो गई।
हम्म।
तो गांव में कहावत है कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है। प्रदेश की जनता ने उनको 2027 का सेमीफाइनल बता दिया कि मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में प्रदेश की जनता विकास चाहती है, समाजवादी पार्टी की गुंडाराज नहीं चाहती है।
हम्म। जी, संभल में घटना हुई है, उसको कैसे देखते हैं आप? मौतें भी हुई हैं, हिंसा हुई है कल।
ये बहुत दुखद है।
जी।
शायद कोई न्यायालय के उस पर आदेश पर कोई वहाँ टीम गई थी और उस टीम पर जिस तरह से पथराव हुआ और इस तरह की घटनाएं हुई, ये दुखद है, ये नहीं होनी चाहिए।
आदेश सर्वे। सपा कह रही है कि बीजेपी जानबूझ के करवा रही है इस तरह की चीज़ें।
अब हर चीज़ को मैंने वो एक, एक कुछ ऐसे तत्व हैं जो उत्तर प्रदेश के माहौल को ठीक नहीं रहने देना चाहते हैं, तो किसी न किसी कारणवश इस तरह की अफवाहें फैलाई जाती है।
जी।
और लेकिन सरकार इसके लिए कटिबद्ध है कि उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था का कोई भी हाथ में अपने लेगा तो सरकार उस पर सख्त कार्रवाई करेगी।
हम्म। आखिरी सवाल मेरा, अखिलेश ने कहा कि खबर दब जाए ईवीएम की और चुनाव की धांधली की, इसलिए सुबह सुबह टीम सर्वे करने पहुंच गई और फिर पथराव हुआ, मौतें हुई, हिंसा हुई।
तो भाई चुनाव का क्या है, चुनाव में तो भारतीय जनता पार्टी जीती है, केवल उत्तर प्रदेश में ही नहीं जीती है, पूरे देश में जीती है। तो ये, ये, ये तो उल्टा बात कह रहे हैं भाई, ये तो हमारा प्रचार होना चाहिए ना कि भाई समाजवादी पार्टी बुरी तरह से हारी, भाजपा जो है प्रचंड बहुमत से जीती, तो हम ही क्यों अपनी खबर को दबवाने की कोशिश करेंगे।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। हमारे साथ यूपी सरकार मंत्री दयाशंकर सिंह साफ कह रहे हैं सपा का इस बार सुपड़ा साफ हो गया है, इस वजह से बौखलाई है। कैमरामैन संजय के साथ समर्थ श्रीवास्तव, आज तक।